मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको मेरी आने वाली नई वीडियोस मौसूल हो सकें और।
अब हम बात करते हैं अपना दसवां बुर्ज, जिसे बुर्ज जद्दी कहा जाता है। इंग्लिश में इनको कैप्रिकॉन कहते हैं। ऐसे अफराद जो 22 दिसंबर से 19 जनवरी के दौरान पैदा होते हैं, उनका ताल्लुक बुर्ज जद्दी से होता है। और इसका जो रूलिंग प्लानट है बुर्ज का, zodiac sign का, वो बुर्ज प्लानट जो है वो प्लानट सैटर्न यानी जिसे सियारा ज़ोहल भी कहा जाता है। तो इनके लिए अगर हम देखें इस वीक के अंदर, इस वीक के अंदर कुछ चीज़ें थोड़ी सी नेगेटिव होंगी। दस मई को जो इनके फिफ्थ हाउस का लॉर्ड और दसवें घर का लॉर्ड है, तो ये इनके छठे घर में चले जाएगा। और चौदह मई को जो बुर्ज हौत के अंदर जो है जुपिटर सयारा मुश्तरी जो है वो दाखिल होगा। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो इनके लिए इनके रिलेशनशिप के हवाले से बहुत स्ट्रेसफुल ये वीक नज़र आता है। बिल्कुल भी अपने लाइफ पार्टनर से जो है वो आपने आर्गूमेंट्स या एग्रेसिव नहीं होना, क्योंकि ये सेपरेशन की सिचुएशन बनी हुई है, डाइवोर्स सेपरेशन इस तरह की सिचुएशन। तो ये छोटी सी चीज़ के ऊपर ये बहुत बड़ा तनाज़ा खड़ा हो सकता है और इस दौरान मैरिज करना भी कोई बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नज़र नहीं आता। तो इस हवाले से इस चीज़ों को जहन में रखिएगा। फाइनेंशियली अगर हम देखें तो फाइनेंशियली इनके लिए बहुत अच्छा वीक रहेगा, फाइनेंशियल मैटर बेहतर होंगे, फाइनेंस फाइनेंस के अंदर इजाफा होता नज़र आ रहा है। और सबसे इम्पोर्टेंट और पॉजिटिव चीज़ इनके लिए ये है कि जो फ़ॉरेन में रहते हैं पर्सनस, उनके लिए बहुत पॉजिटिव है। उनको इमिग्रेशन मिल सकेगी, फ़ॉरेन से रिलेटेड मैटर्स उनके जो हैं, अगर वो कोई स्टडीज़ कर रहे हैं, उसकी सबमिशन है, रिसर्च सबमिशन थीसिस की, वो उनके लिए बेहतर रहेगा। और इसी तरीके से जो अफराद कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं और लिखने का काम करते हैं तो उनके लिए बहुत ये पॉजिटिव रहेगा। जो भी वो कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे चौदह के बाद, वो इन फ्यूचर इनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा इनको फेवर कर सकेंगे इस हवाले से। और अगर इनकी एजुकेशन और मोहब्बत के मामलात को देखें तो यहाँ पर भी इनके लिए चीज़ें थोड़ी सी स्ट्रेसफुल नज़र आती हैं। मिसअंडरस्टैंडिंग महबूब के दरमियान छोटी छोटी बात के ऊपर जो है वो बदगुमानी पैदा हो जाना, इस तरह की सिचुएशन नज़र आ रही है। और स्टडी भी इनकी कोई बहुत अच्छी नज़र नहीं आती, स्टडी के अंदर भी इनकी लैक ऑफ इंटरेस्ट नज़र आता है। इस हवाले से ये वीक में ये चीज़ें नज़र आ रही है। अब हम बात करते हैं अपना ग्यारहवां बुर्ज, जिसे बुर्ज दल्व यानी एक्वेरियस भी कहा जाता है। इनके लिए weekly horoscope क्या होगा? तो इसका जो रूलिंग प्लेनेट है, रूलिंग प्लेनेट इसका सैटर्न, जिसे सियारा ज़ुहल भी कहा जाता है। और ऐसे अफराद जो 20 जनवरी से 18 फरवरी के दौरान पैदा होते हैं, उनका ताल्लुक बुर्ज दल्व से होता है। इनके अगर लकी नंबर की बात करें, लकी नंबर इनका आठ होता है और लकी कलर इनका जो लकी कलर है black and blue, lucky stone इनका जो है वो नीलम और लकी डे इनका जो है वो सैटरडे यानी हफ्ते वाला दिन होता है। इनके लिए अगर हम horoscope देखें इस वीक में, तो इस वीक में बहुत ही पॉजिटिव और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो horoscope है वीकली इनका रहेगा। सबसे पहले अगर हम देखें जो इनके इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं उस हवाले से ये डिसीजन लें, ये बहुत अच्छा रहेगा, बहुत फेवरेबल रहेगा इनके लिए। और इनकी हेल्थ के हवाले से देखें तो हेल्थ के हवाले से ये बहुत अच्छा रहेगा ये टाइम पीरियड इनका। मज़ीद इनके फाइनेंस के अगर हम बात करें, फाइनेंशियल मैटर के हवाले से चौदह मई को जुपिटर अपने ही घर में दाखिल होगा, ये इनके लिए बहुत पॉजिटिव होगा। अर्निंग रिसोर्सेज इनके जनरेट करेगा, मज़ीद इम्प्रूव करेगा, बढ़ाएगा। और अगर इन्होंने कहीं से कोई रिकवरी, कोई पैसे लेने हैं तो वो भी इनके पैसे रिकवर हो सकेंगे और ह्यूज अमाउंट में हो सकेंगे। बुर्ज दल वाले अफराद के लिए बहुत अच्छा टाइम चौदह मई से शुरू होने जा रहा है ऑनवर्ड, और ये इनके जो लॉसेज हैं वो लॉसेज इनके रिकवर होने जा रहे हैं। मज़ीद इनके लिए अगर हम देखें तो प्रॉपर्टी के हवाले से ये वीक बहुत पॉजिटिव है। प्रॉपर्टी परचेज़ करना, प्रॉपर्टी सेल करना, ये बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा इनके लिए। और अगर मोहब्बत की बात करें, मोहब्बत के हवाले से बहुत पॉजिटिव horoscope है। अगर कहीं महबूब से नाराज़गी है, रीयूनियन हो सकेगा, और अगर नहीं है तो कोई अच्छा आपकी ज़िंदगी में पर्सन इंटर होता हुआ नज़र आ रहा है। एजुकेशन के पर्सपेक्टिव में देखें तो वो आपके लिए बहुत अच्छा है, एजुकेशन के मामलात बहुत बेहतर रहेंगे। और लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ का ख्याल करना है कि ये वीक में कोई लिटिगेशन, आपके ऊपर कोई लिटिगेशन, कोई लीगल प्रॉब्लम्स ये पैदा होते नज़र आ रही है। इस हवाले से आप मोहतात रहिएगा। सोशल सर्कल आपका बढ़ेगा इस वीक के अंदर और दोस्तों से आपको माली फ़ायदा होता नज़र आ रहा है। जो फ़ॉरेन में ट्रैवल करना चाहते हैं वीज़े के हवाले से, इमिग्रेशन के हवाले से, ये वीक बहुत पॉजिटिव है। सिंपल एक लिटिगेशन का इशू नज़र आ रहा है, अदरवाइज़ तमाम चीज़ें बहुत पॉजिटिव है। तो इसमें भरपूर आप बेनिफिट हासिल कीजिएगा। लेकिन जॉब के हवाले से जो जॉब कर रहे हैं उनको थोड़ा सा मोहतात रहना है। जॉब के हवाले से ये नेगेटिव वीक है, तो इस चीज़ों से आप बचिएगा। अब हम बात करते हैं अपना बारहवां बुर्ज, जिसे बुर्ज हौत कहा जाता है और इंग्लिश में इसे पाइसिस कहते हैं। इसका जो रूलिंग प्लेनेट है, रूलिंग प्लेनेट इसका जुपिटर यानी जिसे सयारा मुश्तरी भी कहा जाता है।
ऐसे अफराद जो 19 फरवरी से 20 मार्च के दौरान पैदा होते हैं, उनका ताल्लुक बुर्ज हौत से होता है। तो इनके अगर हम लकी कलर की बात करें, लकी कलर इनका येलो होता है और लकी इनका जो नंबर है वो लकी नंबर इनका थ्री होता है। लकी डे इनका लकी डे इनका थर्सडे यानी जुमेरात और लकी स्टोन जो है इनका जर्द पुखराज होता है। तो इस वीक में हम देखते हैं कि बुर्ज हौत वाले अफराद के लिए हमें क्या सिचुएशन नज़र आती है। बुर्ज हौत वाले अफराद के लिए अगर हम देखें तो बहुत पॉजिटिव, बहुत इम्पोर्टेंट इस वीक में चीज़ें होंगी। नंबर एक, जुपिटर जो है असेंडेंट लॉर्ड खुद चौदह मई को अपने असेंडेंट में दाखिल हो रहा है। यहाँ पर ये इनके लिए बहुत कामयाबियाँ, बहुत प्रॉस्पेरिटी इनकी लक को शाइन करेगा। ऐसे अफराद जो काम कर रहे हैं किसी भी फील्ड में, उनको कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा, पॉजिटिविटी नहीं है, फीडबैक अच्छा नहीं है, उनके लिए ये बहुत बेस्ट है। अगर आप मीडिया से हैं, सोशल मीडिया से हैं, तो ये आपको राइज़ करेगा, अच्छे प्रोजेक्ट्स मिलेंगे, नेम फेम में इजाफा हो सकेगा। हेल्थ के हवाले से अगर हम देखें तो हेल्थ के हवाले से ये आपके लिए बहुत अच्छा टाइम पीरियड है। हेल्थ के मामला बेहतर रहेंगे, हेल्थ के हवाले से आपको बहुत सारी चीज़ें आपकी पॉजिटिव हो सकेंगी। इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट शुरू करना, इस हवाले से ये चीज़ें बेहतर रहेंगी, इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स में कामयाबी होती नज़र आ रही है। अब हम अगर इनके फाइनेंशियल मैटर की बात करें तो थोड़ा सा फाइनेंशियल मैटर के अंदर प्रॉब्लम नज़र आ रही है, लेकिन जुपिटर जैसे ही चौदह मई को अपने असेंडेंट में दाखिल होगा, यहाँ पर आपको इसका बेनिफिट मिल सकेगा। जो आपके लॉसेज हैं उसके अंदर कमी आना शुरू हो सकेगी और जो ब्लॉकेज है पैसे की उसके अंदर भी आ, कमी आएगी और आपका वो फ्लो ऑफ मनी ट्रांजैक्शन वो होती हुई नज़र आ रही है। अगर हम इनकी प्रॉपर्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, प्रॉपर्टी के मैटर्स, प्रॉपर्टी के डिस्प्यूट ये हल होते नज़र आ रहे हैं। प्रॉपर्टी सेल कर सकते हैं, प्रॉपर्टी परचेज कर सकेंगे, लग्जरी जगह पर आपकी प्रॉपर्टी परचेज होती नज़र आ रही है और व्हीकल सेल परचेज ये भी आप कर सकेंगे। घर के माहौल के अंदर बहुत ज़्यादा बेहतरी आएगी, जो टेंशन इस तरह की सिचुएशन थी उसके अंदर काफ़ी चीज़ें बेहतर होने जा रही हैं। और इनकी मैरिज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो मैरिज के हवाले से बहुत पॉजिटिव है, बहुत अच्छा है। इनकी लव मैरिज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस नज़र आ रहे हैं। तो कोशिश कीजिएगा इस वीक में रिश्ते के हवाले से निकाह ये चीज़ें होती हुई नज़र आ रही हैं। और जिनके बिज़नेस के हवाले से इश्यूज़ हैं उनके बिज़नेस के हवाले से ये इश्यूज़ हल होते नज़र आ रहे हैं। बिज़नेस में अच्छे डिसीजन ले सकेंगे। इन्वेस्टमेंट के हवाले से थोड़ा सा हमने मोहतात रहना है, चौदह मई के बाद इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। और इनके जो जॉब करते हैं, जॉब करने वाले अफराद के लिए बहुत पॉजिटिव है वीक, इनको बहुत कामयाबी मिलती नज़र आ रही हैं, बहुत सारे इनके चीज़ें बेटर होने जा रही हैं। और सिर्फ इनको एक चीज़ का ख्याल करना है कि जो इनके फ़ॉरेन में वीज़ा या इमिग्रेशन के मैटर्स हैं, यहाँ पर इनको कोई प्रॉब्लम पैदा होती नज़र आ रही है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।